कई बार सुबह का टाइम ऐसा होता है जब हमें समझ नहीं आता है कि आज नाश्ते के लिए क्या बनाया जाए, आज breakfast में ऐसा क्या बनाया जाए जो खाने में टेस्टी भी हो, healthy भी हो और साथ में कम तेल में बनकर तैयार भी हो जाए। तो आज हम लोग suji से एक ऐसा ही नाश्ता बनाने वाले हैं जो फटाफट से बनकर तैयार हो जाता है और बहुत ही टेस्टी बनकर के रेडी भी होता है। तो यहाँ पर हमने हाफ कप suji लिया है। suji आप कोई भी ले सकते हैं, मोटी suji ले सकते हैं या फिर बारीक वाली suji ले सकते हैं, जो भी आपके घर में अवेलेबल है उस suji को ले सकते हैं। और ग्राइंडर जार में डालकर दो से तीन सेकेंड तक इसे ग्राइंड कर लेना है, जिससे एक पाउडर फॉर्म में suji आ जाए। इस तरह से आप लोग देख सकते हैं। और जितना suji लिया है उतना ही पानी लेना है और suji में धीरे-धीरे करके पानी डालते जाना है और मिक्स करते जाना है। suji बहुत ज़्यादा पानी सोखता है, बहुत ज़्यादा पानी एब्जॉर्ब करता है, तो पानी मिक्स करने के बाद रेस्ट पर रखना ज़रूरी होता है, जिससे नाश्ता बिल्कुल अच्छा बन करके तैयार हो, बिल्कुल परफेक्ट बन करके रेडी हो। इस नाश्ते को आप चाहें तो मॉर्निंग में बना सकते हैं, छोटी-मोटी भूख के लिए बना सकते हैं या फिर बच्चों के टिफ़िन के लिए भी चाहें तो इस टेस्टी और healthy नाश्ते को बनाकर तैयार कर सकते हैं। तो सारा पानी हमने डाल दिया है। इसे मिक्स करने के बाद ढक के रेस्ट के लिए रख देते हैं। तब तक हम लोग एक छोटी सी तैयारी और कर लेते हैं। यहाँ पर गैस के ऊपर एक कढ़ाई रख देना है और इसमें डाल देना है कुकिंग ऑयल। तो जो भी आप तेल खाते हैं उस तेल का यूज़ कर सकते हैं, उस तेल को आप लोग ले सकते हैं। और इसमें जब तेल अच्छे से गर्म हो जाए तो फिर इसमें डाल देना है हाफ टी स्पून जीरा। जीरा को अच्छे से भून लेना है और साथ ही ऐड कर देना है एक बारीक कटा हुआ हरी मिर्च। तो मिर्च यहाँ पर आप लोग अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग मतलब डाल सकते हैं या फिर बच्चों के हिसाब से बना रहे हैं तो उसी हिसाब से आप लोग मिर्ची यहाँ पर कम ज़्यादा डाल सकते हैं। और साथ में लेना है एक प्याज। तो प्याज को इस तरह से लंबे लच्छे में काट करके तैयार करना है। आप चाहें तो प्याज को काटने के बाद हाथ से मसल करके मतलब धो देंगे ना तो अच्छे से इस तरह से लंबे और पतले लच्छे में बन करके रेडी हो जाता है। प्याज डालने के बाद इसे एक से दो सेकंड तक इसे रोस्ट कर लेना है, मतलब मिक्स कर लेना है। प्याज को हमें बहुत ज़्यादा गलाने की ज़रूरत नहीं है। और साथ में लेना है मतलब इसी तरह से लंबे लच्छे में कटा हुआ गाजर और साथ में लेना है शिमला मिर्च, इसे भी लंबे लच्छे में इस तरह से पतले पतले काट करके लेना है। यहाँ पर आप चाहें तो अपनी मनपसंद सब्जियों को ऐड कर सकते हैं। आप चाहें तो यहाँ पर पत्ता गोभी डाल सकते हैं, कैबेज डाल सकते हैं या फिर फूल गोभी डाल सकते हैं या फिर मटर डाल सकते हैं। इसे और टेस्टी और healthy बनाने के लिए अगर आपको पसंद है तो यहाँ पर आप लोग पनीर भी चाहें तो डाल सकते हैं। अच्छे से एक से दो मिनट तक मतलब भूनने के बाद गैस का फ्लेम मीडियम टू हाई रखना है। दो पिंच हल्दी डालना है और साथ में डाल देना है थोड़ा सा बिल्कुल रेड चिली पाउडर। मिक्स कर लेना है, लेकिन हाँ नमक आपको सबसे लास्ट में डालना है, क्योंकि अगर आप पहले नमक डाल देंगे तो पानी इससे रिलीज हो जाएगा सब्जी से और सब्जी बहुत ज़्यादा सॉफ्ट हो जाएगा और मैसी हो जाएगा। तो इस बात का आप लोग ध्यान रखें। इसके बाद आप लास्ट में ऐड कर दीजिए खूब ढेर सारा हरा धनिया, मिक्स कर दीजिए और फिर इसके बाद गैस का फ्लेम ऑफ कर देना है। बहुत ही टेस्टी और बहुत ही चटपटा सा healthy टेस्टी स्टफिंग बन करके रेडी है। यहाँ suji भी रेस्ट करते हुए दस मिनट हो चुका है और सारा पानी suji एब्जॉर्ब कर लिया है, सारा पानी सोख लिया है, आप लोग देख सकते हैं।
एक बार अच्छे से आप लोग मिक्स कर लीजिए। इसके बाद इसमें ऐड कर देना है दो चम्मच चावल का आटा। चावल का आटा डालने से नाश्ता बहुत ही क्रिस्पी बन करके रेडी होता है और सेम इसी तरह से मिक्स करते जाना है और धीरे धीरे करके पानी इसमें डालते जाना है। तो जितना पहले पानी लिया है ना, जिस कप से suji मेजरमेंट करके पहले एक कप पानी डाल दिया है हमने, उतना ही पानी फिर से लेना है और धीरे धीरे करके पानी ऐड करते जाना है। और साथ में डालना है यहाँ पर दो चम्मच maida. अगर आपको maida पसंद नहीं है खाना तो आप इसमें गेहूं का आटा डाल सकते हैं या फिर बेसन भी डाल सकते हैं। मिक्स करते जाना है और इसे एक पतला सा घोल बना करके रेडी कर लेना है। फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो थोड़ा सा भी कुछ अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा। मेरे चैनल को अगर आप पहली बार देख रहे हैं तो इसे सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें और हाँ, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा जिससे आने वाले हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोग के पास सबसे पहले मिल जाए। तो इस तरह से एक पतला सा घोल बना करके रेडी कर लेना है एक रनिंग कंसिस्टेंसी में। तो यहाँ पर पानी डालने के बाद अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो हाफ कप पानी का यूज़ हमने और किया है इसमें, जिससे अच्छे से घोल बन करके रेडी हो। अब इसमें ऐड कर देना है नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग और साथ ही ऐड कर देना है यहाँ पर दो पिंच। आप चाहें तो बेकिंग सोडा यूज़ कर सकते हैं या फिर आप चाहें तो इसमें इनो ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पर हमने इनो का यूज़ किया है। अच्छे से मिक्स कर लेना है और एकदम परफेक्ट घोल बन करके रेडी है। तो चलिए गैस की तरफ चलते हैं। यहाँ पर पहले से ही हमने गैस के ऊपर तवा गर्म होने के लिए रख दिया है और जब तवा अच्छे से गर्म हो जाए तो फिर एक चम्मच तेल डालकर पूरे तवा के ऊपर अच्छे से ग्रीस कर लेना है, क्योंकि आज का नाश्ता हम लोग कम तेल में भी बनाकर तैयार कर रहे हैं तो बहुत ज़्यादा तेल का यूज़ नहीं करेंगे। हाँ, तेल अप्लाई करना ज़रूरी है जिससे नाश्ता बिल्कुल क्रिस्पी बन करके तैयार हो और इसे निकालने में बिल्कुल भी प्रॉब्लम ना हो। बैटर को डालने से पहले एक बार आप लोग मिक्स ज़रूर कर लीजिएगा, क्योंकि रखने के बाद ना नीचे जा कर के बैठ जाता है सारा कुछ। तो इस तरह से एक चम्मच बैटर लीजिए और पूरे तवा के ऊपर इस तरह से फैला दीजिए। बैटर बहुत पतला है तो आराम से इजीली फैल जाता है, तवा के ऊपर कोई प्रॉब्लम नहीं होता है। और इस तरह से जब नीचे से अच्छे से सीख जाए और ऊपर से ड्राई होने लगे तो थोड़ा सा कुकिंग तेल अप्लाई कर देना है और जब किनारे छोड़ने लगे तभी आपको इस नाश्ते को पलटना है। और इसे पलटने के बाद दूसरी साइड भी अच्छे से कुक कर लेना है, मतलब दोनों साइड हमें अच्छे से क्रिस्पी होने तक पका लेना है। और आप चाहें तो ऊपर से थोड़ा सा तेल कुकिंग ऑयल अप्लाई कर सकते हैं, जिससे दोनों साइड बिल्कुल कलर भी अच्छे से आ जाए और अच्छे से क्रिस्पी भी हो जाए। अब जो भी आपने स्टफिंग बना करके रखा है इसके ऊपर अप्लाई कर देना है। आप चाहें तो यहाँ पर सॉस का भी यूज़ कर सकते हैं या फिर म्यूनीज अगर आपको खाना पसंद है तो आप डाल सकते हैं और इसका roll बना करके तैयार कर लेना है। तो बहुत ही टेस्टी बन करके तैयार होता है और healthy भी बन करके तैयार होता है, क्योंकि इसमें खूब ढेर सारा सब्जियों का यूज़ हमने किया है। और इस तरह से इतना क्वांटिटी में हमने यहाँ पर तीन इस तरह से आप बना करके तैयार कर सकते हैं। spring roll आप बोल सकते हैं, सब्जियों वाला, वेजिटेबल स्टफ वाला। तो हमने एक और बना करके यहाँ पर तैयार कर लिया है। तो इस तरह से बनाने के बाद आप चाहें तो इस तरह से दो पीसेस में कट कर सकते हैं और ऊपर से चाहें तो थोड़ा सा सॉस से गार्निश कर लीजिए और इंजॉय कीजिए। गर्मा गर्म बहुत ही टेस्टी बन करके तैयार हुआ है। तो एक बार आप लोग इसे ज़रूर ट्राई करें और हम लोग मिलते हैं इसी तरह के एक और नई और इंटरेस्टिंग रेसिपी के साथ। तब तक के लिए bye bye, thanks for watching.